जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro aaj में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं सैजिटेरियन यानी कि धनु राशि की मंथली राशिफल। धनु राशि की कैसी होगी अप्रैल के महीने में धन की, स्वास्थ्य की, उनके परिवार की, उनके दाम्पत्य जीवन की स्थिति, इसके बारे में इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। और चार बड़े गोचर हो रहे हैं अप्रैल के महीने में, सूर्य का गोचर, बुध का, शुक्र का और मंगल का गोचर, जिस कारण से धनु राशि के जीवन में आठ घटनाएं घटित होंगी। अब वो आठ घटनाएं क्या घटित होंगी इसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले धनु राशि के स्वास्थ्य के बारे में में चर्चा कर लेते हैं। कहा जाता है जान है तो जहान है, सबसे पहले स्वास्थ्य है। तो कहीं ना कहीं धनु राशि यानी लगनगत आपका चंद्रमा अप्रैल के महीने में आपकी राशि में विराजमान है, तो कहीं ना कहीं आप कुछ क्रिएटिव सोचने वाले हैं, यानी कुछ नया, कुछ कल्पनात्मक, कुछ प्लानिंग आप करने वाले हैं, कुछ लंबी प्लानिंग करते हुए आप नजर आएंगे। और आपने लुक्स में भी आप बदलाव करेंगे, क्योंकि आपकी राशि में चंद्रमा है, चंद्रमा नवनीकरण का कारक होता है, तो आप कुछ लोग दाढ़ी बढ़ाएंगे, काटेंगे, बाल कलर कराएंगे, यानी लुक्स में भी आप बड़ा बदलाव अप्रैल में देखने को मिलेगा। साथ ही साथ देखा जाए तो धर्म कर्म के काम में भी आपकी रुचि होगी, आप दान धर्म भी करते हुए नजर आएंगे। तो कुल मिला के आपका शरीर अच्छा है, आपके अंदर एनर्जी भरपूर रहेगी, साथ ही साथ लुक में भी ज़बरदस्त परिवर्तन करते हुए नजर आएंगे। धन और फाइनेंस के बारे में, धनु राशि के बारे में बात करें तो धन के स्वामी शनि मंगल के साथ में बैठे हैं, तो दो बड़े लाभ अप्रैल के महीने में और दो खर्चे भी होंगे। तो दो बड़े लाभ क्या है अप्रैल के महीने में? पहला, प्रॉपर्टी या कोई वाहन के क्रय विक्रय से आपको लाभ होता हुआ नजर आ रहा है। दूसरा, पुराना कोई माल या कोई डंपिंग चीज को बेचने से, पुरानी कोई पड़ी पड़ी वस्तु को बेचने से भी आपको लाभ प्राप्त होगा। अब खर्चा क्या है? पहला खर्चे के बारे में बात करें तो वाहन पे आपका खर्चा अप्रैल के महीने में आ सकता है, या मोबाइल या इलेक्ट्रॉनिक आइटम, बिजली के आइटम में भी आपका अप्रैल के अंदर खर्चा आ सकता है। मंगल शनि की युति कुछ लाभ भी देगी, कुछ नुकसान भी देगी। तीसरी घटना के बारे में बात करें तो परिवार भाव के अंदर सूर्य, शुक्र और राहु तीन ग्रहों की युति है, यानी अप्रैल का महीना आपके परिवार के लिए अच्छा नहीं है। माता पिता में वाद विवाद हो सकता है, घर के अंदर क्लेश हो सकता है और किसी स्त्री को स्वास्थ्य का कष्ट हो सकता है। किसी स्त्री, चाहे आपकी माता जी हो, बहन हो या परिवार में जो भी स्त्री रह रही है, उनको हेल्थ के इशू रह सकते हैं। चौथी घटना के बारे में बात करें तो वो है धनु राशि की संतान के बारे में। यहाँ पर पंचम भाव में अप्रैल के महीने में गुरु और बुध दोनों ग्रह बैठे हैं, तो दो मेजर बदलाव संतान पे, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, दो मेजर बदलाव संतान पे आने वाले हैं। पहले हम छोटी संतान के बारे में बात कर लेते हैं। पहला, बदलाव छोटी संतान पे, यानी एक साल से लेकर जिनकी उम्र सत्रह साल तक, उसे हम छोटी संतान की संज्ञा देते हैं। तो पहला बदलाव क्या है, स्कूल का चेंज होता हुआ नजर आ रहा है, यानी स्कूल चेंज के के योग बनते हैं। दूसरा, नई एक्टिविटी में अप्रैल से ज्वाइन करेंगे। कुछ लोग स्विमिंग, डांसिंग, तैराकी इत्यादि, या कुछ लोग खेलों में अपने संतान को डालने वाले, यानी दो बड़े बदलाव आएंगे। बड़ी जो 18 प्लस उम्र की बड़ी संतान है उनका अप्रैल में उन पे भी दो बदलाव है। पहला, तीर्थ यात्रा या मंदिर दर्शन के योग बनते हैं। दूसरा, अच्छा धन लाभ, पद लाभ करियर के अंदर नजर आ रहा है, यानी कि चाहे छोटी संतान हो बड़ी संतान हो, विद्या करियर के लिए अप्रैल का महीना बहुत अच्छा है। अब बात कर लेते हैं स्टूडेंट के बारे में, जो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उनको भी तीन बड़े लाभ अप्रैल के महीने में गुरु और बुध और बुध वक्री होने से आपको मिल रहा है। पहला लाभ, विद्या में कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिजल्ट आपको अप्रैल में देखने को मिलेगा। तो पहला तो विद्या में अच्छा लाभ है। दूसरा, नौकरी या कहीं पर आपने कहीं अप्लाई किया है तो वहाँ से आपको अच्छा रिजल्ट होता हुआ नजर आ रहा है। तीसरा, नए लोगों से आपकी मित्रता बनेगी, यानी कुछ नए मित्र आपके बनने वाले हैं। छठी घटना के बारे में बात करें तो वो होगी धनु राशि वाले, उन पे इफेक्ट डालेगी जो नौकरी करते हैं। तो नौकरी भाव में शुक्र, राहु और सूर्य तीन ग्रहों की युति है, नौकरी भाव के स्वामी इनसे ग्रसित हैं, तो तीन बड़ी समस्या नौकरी में सहनी पड़ सकती है अप्रैल के महीने में। पहला, बॉस का मूड आपके प्रति बहुत अच्छा नहीं होगा अप्रैल में, बॉस खरी खोटी सुनाएगा, बॉस आपको चैन से नहीं बैठने देगा, बॉस से आपके वाद विवाद रहेंगे, तो सह लेना याद रखिएगा। दूसरा, आपकी पुरानी गलतियां, पुराने झूठ, पुराने मामलों का खुलासा हो सकता है, उससे भी आपको कष्ट हो सकता है। तीसरा, काम में भी जल्दीबाजी में काम निपटाने से, बहानाबाजी बनाने से आपसे गलतियां होंगी, उससे कष्ट हो सकता है। यानी अप्रैल का महीना नौकरी में बड़ा कष्टकारी रहने वाला है। जय माता दी आशीष जी। आशीष जी हमारे सामने बैठे हैं, इन्होंने माणिक धारण किया था कुछ साल पहले, हमने प्राण प्रतिष्ठित तो पूजित करके दिया था, कैसा रिजल्ट रहा आपका?
2012 में मैंने मानिक पहना था, इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट था। मुझे छः महीने पहनने के लिए बोला गया था, छः महीने पहन के उतार देना था। छः महीने पहनने के बाद ही मुझे पहले महीने से ही बहुत अच्छा रिजल्ट मिला था और छः महीने पहनने के बाद मुझे, मैंने उसे उतार दिया था और उसका अभी तक अच्छा प्रभाव रहा है मेरे ऊपर।
सातवीं घटना के बारे में बात करें तो दाम्पत्य जीवन में घटित होगी, यानी पूरे महीने बुध देव वक्री होने वाले हैं, यानी दाम्पत्य सुख के स्वामी बुध वक्री हैं। तो तीन बड़े पॉजिटिव बदलाव आपके जीवन में आ रहे हैं। पहले हम लव कपल के बारे में बात कर लेते हैं, प्रेमी प्रेमिका। तो उनके आपके पार्टनर का अप्रैल के महीने में स्थान परिवर्तन का का योग बनता है, या तो नौकरी में कुछ स्थान परिवर्तन होगा या जहां वो रह रहे हैं वहां पर स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं। दूसरा, पार्टनर के साथ में तीर्थ, नदी, पहाड़ों की यात्रा के योग अचानक ही बनते हैं अप्रैल के महीने में। तीसरा, आपके पार्टनर को अचानक बड़ा धन लाभ या एक्स्ट्रा इनकम के योग आपके पार्टनर के बनते हैं।
पति पत्नी के बारे में बात करें तो अप्रैल के महीने में यज्ञ अनुष्ठान, आपका पार्टनर बड़ा धार्मिक होगा, व्रत करेगा, मंत्र जाप, यज्ञ अनुष्ठान करने वाला है। करियर में आपके पार्टनर को पद प्रमोशन के योग नजर आ रहे हैं और आपके पार्टनर को भी धन लाभ होगा। किसी व्यक्ति द्वारा धन लाभ होगा या रुका हुआ धन प्राप्त होगा या परिवार से ही कोई गहना, कोई कपड़ा, कोई गिफ्ट प्राप्त होगा। तो चाहे पति पत्नी हो, चाहे लव कपल हो, आपके पार्टनर के लिए अप्रैल का महीना अच्छा है। आठवीं घटना के बारे में बात करें तो ये होगा, उन पे असर डालेगा जो जो दुकान करते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, अपना काम करते हैं। तो पूरा का पूरा दसम भाव के स्वामी बुध देव हैं और बुध देव पूरा अप्रैल के महीने में वक्री हो जाने वाले हैं, जिससे दो बड़े लाभ आपको मिलेंगे व्यापारियों को और एक हानि का सामना भी करना पड़ेगा। पहले तो दो बड़े लाभ के बारे में बात कर लेते हैं। अप्रैल में नया कॉन्ट्रैक्ट, नया अनुबंध आपको प्राप्त हो सकता है। अच्छी रिकॉर्ड तोड़ सेल आपको दिखा दिखने को मिलेगी अप्रैल के महीने में। हानि के बारे में बात करें तो मशीन बिजली पे इतने पैसे खर्च होंगे, यानी मशीन और बिजली की खराबी एक बार ठीक कराएंगे फिर दोबारा, फिर तिबारा, यानी कि मशीन और बिजली पे आपके खूब धन खर्च होने वाले हैं। तो मित्रों ये था धनुराशि का अप्रैल का मंथली राशिफल। इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।